अब हम लोग यहाँ पर नेक्स चेप्टर करेंट इलेक्रिसिटी को पर बात करने जा रहे हैं और इसमें देखते हैं कि कौन कौन से टॉपिक काफी काफी इंपॉर्टेंट है एक तो ड्रिप्ट स्पीड जे बाई एक एक कोल होता है इसकी डेरिवेशन आ सकती है जे करेंट qu Eigen्ट क्वान्टिटि एक इक सकेलर होन्की के करने जाता है की करेंट की स्केयलर क्वान्टिटी इसके बारे मीं बात कर दी जाती है फिर उसको बेसिकली आपको microscopic करीके से dependence of resistivity on temperature उसको explain करने के लिए आता रहता है राइट अप्लिकेशन बेस्ट ऑन आर इकुल रो एल बाई बहुत इंपॉर्टेंट है इसके पर बार बार अप्लिकेशन आता है खासकर एक वायर दे रखाओगा कहेगा उसको मैंने 10% कर दिया तो अब बताईए कि stretch करने के बाद नया resistance कितने percentage increase किया राइट ऐसे कोस्ट कई दफे आये हैं आते रहते हैं वायर एक है उसको stretch करके फोर टाइम्स कर दिया उसकी लिंद तो अब बताईए नया resistance कितना होगा ग्राफिकल कुस्ट आ जाते हैं वीकल टू आई यार दो डिफरेंट कंड़क्टर के लिए वी और आई का ग्राफ दे रखा होगा उसके वेसिस पर कुछ कुछ पूछा जा सकता है तो इसके उपर क पूछा जाता है और नॉर्मली एक नियमेरिकल प्रॉलम तो आते ही है इस बात को दियान में रखेंगे यूजिंग कि चाउस लौ आपको करेंट की वेल्यू कहा जाएगा नियकालने के लिए कैल्कुलेट करने के लिए तो इसके उपर एक कुस्ट नाप लेके चलें और ख बनाई है फिर सर्कुट को डाइग्राम बनाने के वाद फिर आप करेंट के वेल्यू कैल्कुलेट कीजिए ऐसे कुस्टन नॉर्मली आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है को मिनेशन आप ये मैफ स्रीज अपैरल कॉमिनेशन दोनों है इकल टी एवन प्लस एटू ये स्र डिraf करना आता रहता है मीटर रीजय आफ व्रिस्टन नवेज ये काफी काफी इंपॉर्ट्रिपी ये बहुत यह यहीं ब्रीजोय यह काफी बालस ब्रीजिस्टे मफी नपे डिराइब करने कि लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसी को लेकर मेटर बैश का जो क्रे पूटेंशियो मेटर पर आप लेके चले कि एक नियम्रिकल प्रॉलम आने के चांसेस बन जाते हैं काफी कंसेप्चियों को सब्सक्राइब बहुत ज्यादा क्योंकि यह एक्षुली जो है आपका एक्स्प्रेमेंटल फिजिक्स का पार्ट है तो प्रिवियस यह बोड के इसको दियानोंकि आपको अब देखने यहाप कौन-कौन-से एक्ग्जांपल अपकर लिए इस चाप्टर में 3.2 3.33 3.6 3.7 3.8 3.9 exercise में 3.2 3.8 3.9 3.9 3.9 3.9 12 18 19 21 and 24 यह कुछ questions हैं जो आधि आप करते हैं तो इस chapter पर आपका एक numerical application के point of view से board के point of view से आपका एक command हो जाएगा तो यह सारे कुछ important topics हैं और यह कुछ important problems हैं जो इस chapter में आपको करना चाहिए अब आप लोग यहां पर next chapter को पर बात करते हैं